Press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, welcome back to once again. आज हम आप सभी का स्टेट ST 34 में स्वागत करते हैं, जिसमें आज हम लोग जीके के अच्छे क्वेश्चन आज देखेंगे। आ, आपने स्टेट ST नंबर 34 दिया होगा, उसमें बहुत ढेर सारे क्वेश्चन आए होंगे, कुछ आपको डाउट्स भी उसमें हुए होंगे। डाउट्स क्लियर नहीं है तो मैं उन डाउट्स को क्लियर करने के लिए आया हूं। और आज का जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है वो आपके फ्रंट पे ये फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। अच्छा, एक और बात ध्यान दीजिएगा, आ, कई बार बच्चे इस तरह का प्रश्न पूछते हैं कि सर दशकीय जनगणना, देखिए मैं पहले बताता हूं आपको, दशकीय जनगणना, दशकीय जनगणना, भाई हमें ये पता है कि जो जनगणना है मतलब ज, लोगों की जो गिनती है वो हर 10 साल के बाद में होती है। वो क्या होती है? हर 10 साल के बाद में होती है, इसीलिए इसे कहा जाता है दशकीय जनगणना। तो अब 2011 की जनगणना हुई, उसके बाद 2021 की जनगणना हुई होगी। तो अब दिमाग में ये विचार आता है कि 11 के बाद 21 हुआ तो 21 के डाटा या 21 से क्वेश्चन क्यों नहीं आता? क्योंकि कारण ये था बच्चों, आप सब जान रहे हैं कि 2019 लास्ट में कोविड 19 आ गया और 20 में वो चला है कोविड, और 21 में उस तरह से सुचारू रूप से सरकार के जो ये कहने सिस्टम है या जो अंग है पूरी तरीके से कार्य नहीं कर पाए। तो 2011 21 का हम सही आकलन या सही डाटा देने में असक्षम है, वो बता नहीं सके। इसलिए जो आपके अभी भी प्रश्न बन रहे हैं या जो आपसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो सभी प्रश्न जो हैं 2011 से ही पूछे जा रहे हैं। तो अभी देखो आपके सामने चूंकि ये स्टेट की एसटी है और स्टेट की एसटी में आपके सामने जो प्रश्न है आज, वो प्रश्न यही पूछा गया है कि 2011 की जनगणना के अनुसार 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या घनत्व जो है वो सबसे कम है, यही आपको बताना है। तो देखिए क्या है, सोनभद्र है, ललितपुर है, मिर्जापुर है या हमीरपुर है। तो क्या है इसका सही आंसर? प्यारे बच्चों, इसका जो सही आंसर है वो ललितपुर है। इसका क्या सही आंसर है? इसका जो सही आंसर है वो ललितपुर है। जो भी बच्चों ने ललितपुर आंसर दिया होगा, आंसर किया होगा, उन सभी का जो है बिल्कुल सही है। जिन बच्चों ने ललितपुर आंसर किया है उन सभी का आंसर सही है। तो आइए एक बार देख लेते हैं। अगर मैप के हिसाब से अगर हम समझें, अगर हम मैप के हिसाब से समझते हैं इसको, तो मैप के हिसाब से तो कुछ इस तरह से मैप ड्रॉ होता है लगभग। अगर हम बात करें, मान लीजिए ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, तो ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये हिस्सा ललितपुर है। ललितपुर एक ऐसा जिला है उत्तर प्रदेश का जो तीन ओर, जो तीन ओर, तीन साइड से मध्य प्रदेश से क्या है, घिरा हुआ है, मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। और ललितपुर की बात करें तो जनसंख्या घनत्व जो है ललितपुर में क्या है, सबसे कम है। अच्छा, जनसंख्या घनत्व का मतलब क्या होता है? कई बार दिमाग में आता है घनत्व का मतलब क्या है। जनसंख्या घनत्व का मतलब ये होता है कि कितने दायरे में, कितने दूरी में कितने लोग रहते हैं। भाई जैसे घनत्व आप पढ़ते हैं, आप घनत्व का फार्मूला क्या पढ़ते हैं भौतिक विज्ञान में? पढ़ते हैं कि मास अपॉन वॉल्यूम, माने द्रव्यमान बटे, अगर हम कहते हैं घनत्व बराबर क्या हो गया, मास अपॉन वॉल्यूम, द्रव्यमान बटे आयतन। घनत्व बराबर हम लोग ये पढ़ते हैं सामान्यतः। तो हम ये कुल मिला के ये कह सकते हैं कि कितने क्षेत्रफल भर में कितने लोग रहते हैं, मतलब एक व्यक्ति के द्वारा किसी स्थान को घेरी गई दूरी, तो एक व्यक्ति के द्वारा जो स्थान घेरा गया है उसी तरीके से बहुत ढेर सारे व्यक्तियों के द्वारा जो स्थान घेरा गया हो वो उसका घनत्व कहलाएगा। तो घनत्व का मतलब ये भी आप कैसे समझ सकते हो कि क्षेत्रफल कैसा होगा, उस आधार पर वहां जनसंख्या कितनी रह रही होगी। तो जनसंख्या घनत्व सबसे कम है तो सबसे कम कहाँ पे है, ललितपुर में है। सोनभद्र नहीं है, सोनभद्र तो काफी बड़ा जिला है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण में। मिर्जापुर भी नहीं है, हमीरपुर भी नहीं है, ठीक है। तो ललितपुर आपने देख लिया है। अच्छा, यहाँ थोरियम के भंडार भी मिलते हैं, मध्य मध्य प्रदेश से सटा हुआ ये क्षेत्र भी है। इतनी जानकारी आपको मिली। अच्छा, अगर सोनभद्र देखेंगे तो सोनभद्र का एरिया यहाँ पड़ता है, इस तरीके से सोनभद्र पड़ता है। चार अलग अलग राज्यों से इसकी सीमाएं स्पर्श होती हैं। मिर्जापुर की बात करें तो मिर्जापुर यहाँ पड़ता है। मिर्जापुर वही क्षेत्र है जहां से साढ़े बयासी डिग्री वाली स्टैंडर्ड लाइन गुजरती है, साढ़े बयासी डिग्री वाली I S T line जो है यहाँ से गुजरती है। इस तरह से आप देखते होंगे मिर्जापुर से। आ, हमीरपुर की बात करें बेटा, अगर हमीरपुर देखें तो हमीरपुर ये एरिया है, ठीक है, यहाँ पे है लगभग हमीरपुर। हमीरपुर वो क्षेत्र है जहां पर यमुना नदी से कौन सी नदी मिलती है, यमुना नदी से बेतवा नदी मिलती है हमीरपुर में। हमीरपुर वो जिला है बच्चा जहां से मोरंग, आप मोरंग सुने हो ना, मोरंग जिसे घर बनता है, घर प्लास्टर होता है, मोरंग का खनन किया जाता है यमुना नदी के पास में यहीं पर। तो ये हमीरपुर का जिला है ये। तो अब मैं समझता हूँ जो चारों ऑप्शन है उनकी भी कुछ जानकारी आपको मिल गई। तो भविष्य में अगर कभी कोई आपसे पूछे तो आप इसको विधिवत तरीके से बता पाए, समझा पाए। तो मैं समझता हूँ पहले प्रश्न के उत्तर से आप सभी अच्छे से संतुष्ट होंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं हुई होगी। अब आपके सामने अगला प्रश्न आ गया है। देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न क्या रहा कि अच्छा देखो ये भी जनगणना से जुड़ा हुआ प्रश्न है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में साक्षरता दर सबसे कम है? क्या बात, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए साक्षरता दर जो है वो सबसे कम कहाँ पे है? तो बच्चों एक बात तो अभी स्पष्ट हो गई आप सबके दिमाग में कि प्यारे बच्चों आप सभी एक बार 2011 की जनगणना वाला जो चैप्टर है, जनगणना वाला जो चैप्टर है इस चैप्टर को एक बार अच्छे से, पूरा अच्छे से पढ़ लें। अगर जिन बच्चों ने पढ़ लिया है वो अच्छे से इसको एक बार रिवाइज कर लें, क्योंकि इससे कई प्रश्न देखिए बन रहे हैं। दो प्रश्न तो हमें मिल गए हैं, आगे भविष्य में और भी प्रश्न मिलेंगे। तो मैं आपसे ये निवेदन करूंगा कि कृपया आप लोग क्या करें, इसको एक बार जरूर बेटा सब लोग बना लें, क्योंकि हो सकता है भविष्य में यहाँ से दोबारा भी आपसे कोई प्रश्न जो है पूछा जाए। तो देखो क्या है कि साक्षरता दर सबसे कम कहाँ है? ऑप्शन क्या है? बहराइच है, आजमगढ़ है, बलरामपुर है, हमीरपुर है, क्या है भाई जहां साक्षरता दर सबसे कम है? तो आइए देखिए क्या इसका सही आंसर है। इसका जो सही आंसर है वो बहराइच है बेटा। इसका क्या सही आंसर है? इसका जो सही आंसर है उसका सही आंसर क्या है? बहराइच है। तो जिन बच्चों ने बहराइच आंसर किया होगा उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है। उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है। बहराइच हम ये कह दें नेपाल बॉर्डर से सटा हुआ जिला है ये, ठीक है। यहाँ के क्षेत्रीय भाषा में लोग कहते हैं भैया तुम चलो हम अब बहराइच है, <laughs> समझ रहे हैं। तो ये बहराइच क्षेत्र की भाषा है और बहराइच क्षेत्र में साक्षरता दर जो है वो सबसे कम है। अच्छा, यहाँ कम है तो अगर पूछा जाए सबसे ज्यादा कहाँ है, तो सबसे ज्यादा आप बताएंगे गाजियाबाद या इलाहाबाद, गाजियाबाद या इलाहाबाद, ठीक है। तो ये है। अगर बहराइच को देखेंगे तो मान लीजिए मैप में अगर बना के बैठ देखेंगे तो ये नेपाल बॉर्डर से अपनी क्या करती है, सीमा जो है साझा करती है। ज्यादा विशेष बताने का आवश्यकता नहीं, इसको ध्यान दें। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या है कि 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश की औसत दशकीय दर क्या है, दशकीय विकास दर क्या है। क्या बोला है देखो कि 2001 से 11 के दौरान उत्तर प्रदेश की औसत दशकीय विकास दर क्या है। भाई उत्तर प्रदेश की बात की गई यहाँ पे। What is the average decadal growth of rate and Uttar Pradesh during the 2001 to 11? 2001 से 11 के बीच में उत्तर प्रदेश की विकास दर क्या है? ऑप्शन है 25.20, 22.20, 20.23 या 15.50। तो क्या इसका सही आंसर होगा प्यारे बच्चों? देख लीजिए, इसका जो सही आंसर होगा वो हमें लगता है 20.23 सही है। इसका जो सही आंसर क्या है? 20.23, ठीक है। तो 20.23% जो है ये उत्तर प्रदेश की दशकीय विकास दर की क्षमता है। ये दशकीय विकास दर है। दशकीय माने 10 सालों में जो विकास किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने वो ये है। दशकीय विकास की क्षमता की बात करें तो ये है 20.23% जो है ये है इसकी विकास, विकास दर है। तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सटीक उत्तर है। तो मैं समझता हूँ ये आप इसमें संतुष्ट होंगे। अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। तबला और सितार के आविष्कारक कौन थे? बहुत अच्छा प्रश्न है। तबला और सितार के, तबला और सितार के आविष्कारक कौन थे? हुसैन सरकी, बिस्मिल, बिस्मिल्लाह खान, वाजिद अली शाह, अमीर खुसरो। तो क्या इसका सही आंसर है प्यारे बच्चों? इसका जो सही आंसर है वो मुझे जो लगता है वो अमीर खुसरो होना चाहिए। आइए देखते हैं क्या इसका उत्तर है। बिल्कुल सही है, अमीर खुसरो है। एक बार सब लोग जरा, जरा ध्यान समझेंगे। अगर हम बात करते हैं बच्चों अमीर खुसरो के बारे में, अगर हम बात करते हैं अमीर खुसरो के बारे में, तो अमीर खुसरो वही व्यक्ति हैं, अमीर खुसरो, इन्हें तोतिये हिंद कहा जाता है, पहली पॉइंट। इन्हें क्या कहते हैं? तोतिये हिंद कहा जाता है। एक बात तो ये आप सभी के दिमाग में मैं समझता हूँ पूरी तरीके से स्पष्ट है, पूरी तरीके से सही है। अच्छा, अब दूसरी अगर हम बात करें, दूसरी बात ये है कि अ, अमीर खुसरो आठ राजाओं के, अमीर खुसरो आठ राजाओं के, आठ राजाओं के वंशावली, वंशावली को देख चुके थे, देख चुके थे। अच्छा, सबसे ज्यादा हमें इनका प्रादुर्भाव कहाँ मिलता है, सबसे ज्यादा ये किस क्षेत्र में रहे हैं? तो अगर हम ये कहें अमीर खुसरो, अमीर खुसरो का जो सबसे ज्यादा प्रादुर्भाव है, सबसे ज्यादा प्रादुर्भाव, प्रादुर्भाव का मतलब है किसके समय में सबसे अधिक ये कार्य किए हैं, तो आपने नाम सुना होगा बच्चों, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी। तो मित्रों अलाउद्दीन खिलजी का जो समय रहा है उस समय में इन्होंने काफी अच्छा रहा है इनका समय। अलाउद्दीन खिलजी का समय बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी का समय है, तो इनके समय में। अच्छा, अमीर खुसरो ने ही तबला और सितार, अगर हम संगीत के क्षेत्र की बात करें तो संगीत के क्षेत्र में दो वाद्य यंत्र हैं, दो वाद्य यंत्र हैं, एक है तबला और एक क्या है, सितार। इसको, इसको खोज करने वाले, इसके आविष्कारक जो हैं वो भी कौन है, अमीर खुसरो हैं। तो अमीर खुसरो का ये जो है उत्तर मैं समझता हूँ बिल्कुल स्पष्ट है, बिल्कुल सही है, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। बिस्मिल्लाह खान साहब शहनाई वादन थे। हुसैन सरकी साहब ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार लेखक थे, ठीक है। वाजिद अली शाह साहब ये हमारे शान अवध लखनऊ के नवाब थे। और अमीर खुसरो साहब की बात करें तो अमीर खुसरो साहब तो आप देख ही रहे हैं, उनके बारे में जान गए हैं। तो मैं समझता हूँ यहाँ तक का प्रश्न आपको स्पष्ट है, यहाँ तक आपको कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही बढ़िया। अभी देखिए हुसैन सरकी साहब की मैंने बात की थी, ये देखिए हुसैन सरकी साहब की अभी मैंने बात की थी, इतिहासकार थे ये। हुसैन सरकी साहब किस शहर के शासक थे? सुल्तान हुसैन सरकी साहब किस शहर के शासक थे? आगरा, जौनपुर, कोलकाता या हैदराबाद? तो कहाँ के ये थे? तो इसका जो उत्तर है वो जौनपुर होना चाहिए। जौनपुर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही है, जौनपुर। आइए जौनपुर के बारे में कुछ चर्चा करते हैं, हुसैन सरकी साहब के बारे में जाने हम लोग। देखिए, अगर हम बात करते हैं सुल्तान हुसैन सरकी, सुल्तान हुसैन सरकी साहब, सरकी साहब जौनपुर के थे। कहाँ के थे? और जौनपुर के थे भाई ये। अच्छा, जौनपुर की बात करें तो जौनपुर जो शहर है इसे बसाया था किसने? जौनपुर शहर को बसाया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बसाया गया। फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इस शहर को बसाया गया। अच्छा, जौनपुर शहर जो बसाया गया वो फिरोज शाह तुगलक के बड़े भाई, भाईजान थे, बड़े भाई थे।
ठीक है, भाईजान या ये कहते हैं बड़े भाई, बड़े भाई आ, बड़े भाई जिनका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। क्या नाम था उनका? उनका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक के याद में जौनपुर शहर जो है बसाया गया था। अच्छा, एक बात और बड़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी जाती है एग्जाम में, जौनपुर शहर को सिराज ए हिंद कहा जाता है। जौनपुर शहर को सिराजे हिंद, सिराजे हिंद कहा जाता है, अर्थात ये हिंदुओं के सिर का ताज है। इस तरह की भी पद्धति, इस तरह की भी जी आंकलन या संख्या दी गई है, इन्हें यह भी कहा गया है। तो मैं समझता हूँ जौनपुर जो है आपको स्पष्ट होगा। अच्छा, आगरा शहर की बात करें तो आगरा को 1504 में सिकंदर लोधी के द्वारा बसाया गया था। कोलकाता ये तो ब्रिटिश हुकूमत के समय की राजधानी थी। हैदराबाद निजामों के क्षेत्र की थी, यहाँ पे भी मुस्लिम राजाओं ने भी क्या किया था, शासन किया था। तो मैं समझता हूँ यहाँ तक का ऑप्शन आपको क्लियर हो गया, बी भी समझ में आ गया अच्छे से। अब आपके सामने एक अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश में नहीं रहती है? Which of the following tribe don't living in Uttar Pradesh? भाई सिंपल देखो, कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश में नहीं रहती? कह रहा है नहीं रहती, तो खरवार नहीं रहती, बक्शा नहीं रहती, थारू या खोंड। तो मुझे तो लगता है भाई खोंड होना चाहिए। आइए देखें, खोंड बिल्कुल सही है, खोंड जो है ये यहाँ पे नहीं है। अच्छा, खोंड यहाँ नहीं तो फिर कहाँ होगा, ये भी तो पता होना चाहिए। खोंड यहाँ नहीं है तो खोंड रहता पश्चिम बंगाल में। कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, अगर हम बात करते हैं अपने उत्तर प्रदेश की, बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख जनजाति है, उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख जनजाति है, प्रमुख जो जनजाति है वो जनजाति है थारू। वो क्या है? थारू जनजाति यहाँ की प्रमुख है। थारू क्या है? यहाँ की प्रमुख है। अच्छा, थारू के बाद अगर हम बात करें तो थारू के बाद जैसे खरवार, थारू के बाद अगर कहें तो खरवार, जैसे बक्शा, बक्शा, ऐसे ये सब प्रमुख जनजाति है। और ऐसे ही अगर हम जैसे नीचे की बात करें खोंड, खोंड जो है, खोंड या खोंड जो है, खोंड पश्चिम बंगाल की है। कहाँ की है? पश्चिम बंगाल की है। ऐसे जैसे अगर हम बात कर ले मान लीजिए मुंडा, कभी आप मुंडा सुने होंगे बच्चों, मुंडा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की बात करें, छत्तीसगढ़ या झारखंड क्षेत्र में मुंडा है। जैसे आपने कभी सुना होगा मीन जनजाति, मीन या मीना, या कहीं कहीं लिखा जाता है मीणा, तो मीणा जनजाति राजस्थान में पाई जाती है। कहाँ? राजस्थान में। ऐसे तो इस तरह की कुछ जनजातियां हैं। जैसे अगर हम ये कह दें गारो, जैसे कभी आप सुने होंगे खासी, <clears throat> खासी, <coughs> गारो या जयंतियां, अगर हम ऐसी जनजातियों की बात करें तो ये जनजातियां कहाँ पाई जाती हैं? ये जनजातियां पाई जाती हैं मेघालय में। कहाँ? मेघालय में। तो इस तरह के अलग-अलग क्षेत्रों में पाई जाने वाली कुछ फेमस जनजातियां हैं जिनके बारे में कभी-कभी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। ये बच्चों झारखंड लिखिएगा, ये झारखंड है, हम्म, और ये जो है छत्तीसगढ़ है, ठीक है। ये क्या है? छत्तीसगढ़। ये तो इस तरह की कुछ जनजातियां जो हैं अलग-अलग क्षेत्रों में विद्यमान हैं और कई दफे कई बार जो है यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। एक सिंपल जनजाति के बारे में पूछा जाता है और आपसे प्रयास ये किया जाता है, एक्सपेक्टेशन ये किया जाता है कि आप इन जनजातियों को बता पाएं और सही आंसर अपना सुनिश्चित कर पाएं। तो अब अगला प्रश्न हमारे सामने है आपके लिए, शंभू महाराज किस घराने से संबंधित थे? क्योंकि नाम से ही स्पष्ट है, घराना पुराना वही लखनऊ घराना या तो बनारस घराना, तो लखनऊ होना चाहिए। वैसे देखिए क्या है, शंभू घराना किस घराने, शंभू महाराज जी किस घराने से संबंधित थे? आगरा, बनारस, लखनऊ, जयपुर। तो मित्रों इसका जो सही आंसर है वो लखनऊ घराना है, ठीक है। याद रखें शंभू महाराज जी की बात करें, शंभू महाराज जी, शंभू महाराज जी लखनऊ घराने से थे, लखनऊ घराने से थे, ठीक है। और ये एक अच्छे शास्त्रीय संगीतज्ञ थे, कथक के एक अच्छे विद्वान थे, ये कथक के विद्वान थे ये यहाँ से, ठीक है। अगला प्रश्न है, कतरनिया घाट अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Katarnia Ghat sanctuary is located which district in of Uttar Pradesh? Bahraich, Gonda, Balrampur, Hardoi. भाई आ, बात से ही स्पष्ट है ये तो, मैं समझता हूं कई बार आप बाराबंकी रोड पे जाते होंगे तो रोड पे बोर्ड लगा देख लेते होंगे कि भैया ये कहाँ पर है। इसका आंसर बहराइच होना चाहिए, तो बहराइच ही है। क्या है? बहराइच है, बिल्कुल सही आंसर है। हरदोई में तो सांडी पक्षी विहार है, ठीक है। तो एक बार देख लें, हम ये कह दें कि जैसे मान लीजिए आप लखनऊ है, लखनऊ, लखनऊ से आप जाते हैं बाराबंकी, कहाँ गए आप? बाराबंकी। तो अच्छा, बाराबंकी रूट पे और आगे निकल गए तो आप पहुंच जाएंगे अयोध्या, अयोध्या। और इसी रूट से अगर आप इस साइड को थोड़ा सा मुड़ गए तो आप कहाँ पहुंच गए? बहराइच पहुंच गए। कहाँ पहुंच गए? बह बहराइच पहुंच गए। और बहराइच में ही क्या है? बहराइच। और बहराइच में क्या है? कतरनिया घाट है, ठीक है, क्या है? कतरनिया घाट है। और कतरनिया घाट यहाँ पे क्या है? अभ्यारण्य है, अभ्यारण्य है जो जंगली जीवों के लिए क्या है, जंगली जीव जलीय जीवों के लिए क्या है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, बहुत ज्यादा क्या है ये, ये फेमस है। तो ये जो प्रसिद्धि क्षेत्र है वो मैं समझता हूँ यहीं पर है और आप इस बात को अच्छे से समझ पा रहे हैं, ठीक है, बेहतरीन तरीके से। तो इसका क्या है? बहराइच। बहराइच बिल्कुल सही आंसर होगा। जो भी बच्चे बहराइच के साथ में जा रहे हैं आंसर बताए होंगे या उन्होंने स्पष्ट आंसर अपना दिया होगा, उन सभी का सही उत्तर है बिल्कुल, ठीक है। तो कतरनिया घाट अगर अभ्यारण्य की बात करें तो इसका जो आपका आंसर होगा वो बहराइच ही होगा। अब आप एक सामान्य लोकेशन के माध्यम से भी समझ पा रहे हैं कि लखनऊ से बाराबंकी का रूट देख रहे हैं, बाराबंकी के रूट पे ही अगर आप जाएं कभी तो आपको बहराइच का रूट मिलेगा और सीधे जाएंगे तो अयोध्या का रूट मिल जाएगा इस तरह से। और यहाँ पे ये चीजें जो है पूरी तरीके से स्पष्ट हैं। अब अगला प्रश्न आपके सामने है, सुर सरोवर अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखो उत्तर प्रदेश के अभ्यारण्य पक्षी विहार ये भी कई बार एग्जाम में आते हैं और बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। जैसे अगर हम बात करें पटना पक्षी विहार एटा जिले में है, सांडी पक्षी विहार हरदोई में है, है? ये सब है इस तरीके से। अब ऐसे ही देखो फिर एक क्वेश्चन आ गया कि सुर सरोवर अभ्यारण्य किस राज्य में है, और स्वाभाविक हम लोग स्टेट जीके पढ़ रहे हैं तो आप स्वाभाविक यूपी बता सकते हो सही आंसर। हम्म, तो बिल्कुल सही आंसर क्या है इसका? उत्तर प्रदेश है। तो जो भी विद्यार्थी सुर सरोवर अभ्यारण्य को उत्तर प्रदेश में लगाए होंगे उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल उचित है। बेटा गुजरात में तो गिर राष्ट्रीय उद्यान है, आप जानते होंगे। राजस्थान में अगर हम जाएं तो राजस्थान में सरिस्का है, रणथंभौर है, ये है। जैसे बिहार में वाल्मीकि महावीर स्वामी आप पढ़ते हैं, वैसे उत्तर प्रदेश में क्या पढ़ते हैं, यहाँ पे हम लोग सुर सरोवर क्या है, एक अभ्यारण्य है जो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश क्षेत्र में है ये, ठीक है। अगला आपके सामने है बेतवा नदी किस नदी की सहायक नदी है? अब देखो बेतवा, अभी मैंने पीछे देखो बताया था आपको, एक मैप बना के समझाया था कि बेतवा किसकी सहायक नदी है। तो आइए हम एक बार फिर से इसको मैप के माध्यम से थोड़ा डिटेल में समझ पाएंगे, और जब समझ पाएंगे तो ये हमें और अच्छे से स्पष्ट हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो मित्रों एक बार सब लोग ध्यान से देखिएगा नदी को लेकर, थोड़ा नदी में आपको डिटेल में आएगा समझ में, ठीक है। ये इस तरह से देखेंगे ऐसे करके, और ये इस तरह से ऐसे ऐसे, ये मान लीजिए कि ये उत्तर प्रदेश का कुछ मैप है ऐसे, थोड़ा सा अगर इसको हम और बना दें इधर से करके, थोड़ा सा उठा हुआ ये अगर ऐसे बने तो ज्यादा उचित लगेगा।
ऐसे कुछ इस तरह से है उत्तर प्रदेश, है ना, उत्तर प्रदेश विकास का प्रदेश। हम्म अब देखिए बात की गई है बेतवा नदी की। किसकी बात की गई है? बेतवा नदी की। तो हम देखते क्या हैं कि आ, यही बगल में जो राज्य है हमारा इस तरह से उत्तराखंड, उत्तराखंड के पास में है यमुनोत्री हिम ग्लेशियर। ये क्या है? यमुनोत्री हिम ग्लेशियर। और बंदर पूंछ की चोटी भी यहीं पर है। तो भैया यहीं से एक नदी निकलती है जो ऐसे होते हुए इलाहाबाद में जाकर, हम ये कह दें कि इलाहाबाद में ये ऊपर गंगा है, ये नीचे है यमुना नदी, ऐसे यमुना नदी ऐसे। अब होता क्या है, होता ये है कि अगर हम ये कहें एक नदी तो ऐसे यहाँ पर, एक नदी थोड़ा और निचले क्षेत्र में यहाँ पर, और एक नदी अगर हम ये कहें तो मध्य क्षेत्र में लगभग ऐसे यहाँ पर। तो अगर इस तरह से देखें तो सबसे निचले क्षेत्र में जो है वो पड़ेगा आपका बांदा, और बांदा में केन नदी यमुना से मिलती है ऐसे। मध्य में अगर हम जाएं ऐसे तो ये पड़ेगा हमीरपुर। हमीरपुर वही जालौन के पास में है। हमीरपुर में बेतवा नदी, बेतवा नदी यमुना से मिलती है, ये आप जानते हैं। और फिर अगर सबसे ऊपर ये बात करें हम ऐसे, तो यहाँ पे क्या देखते हैं, आ, यहाँ पे इटावा की बात करें तो इटावा में चंबल नदी यमुना से मिलती है। अच्छा, मैंने सुना है कि चंबल में घड़ियाल भी पाए जाते हैं, हो सकता है आप लोगों ने भी कभी सुना हो मित्रों। तो अब प्रश्न क्या था कि बेतवा नदी किस नदी की सहायक है, तो यमुना आपका सही आंसर होना चाहिए और है भी वही सही आंसर, बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या है, यमुना है। तो बच्चों इसका एक स्क्रीनशॉट भी आप ले लेंगे, थोड़ा सा और आपको स्पष्ट हो जाएगा, ये क्लियर समझ में आ जाएगा। अब अगला प्रश्न हमारे सामने है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य कौन सा है? लोक नृत्य कौन सा है? रामलीला, रासलीला, नौटंकी, सभी, सब है, कोई दिक्कत नहीं है, सब सही है, सब लोक नृत्य है बालक। आप सीधे डी पे टिक मार सकते हैं, आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, डी बिल्कुल सही है। आइए देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के कौन से लोक नृत्य हैं। अगर उत्तर प्रदेश के नृत्य की बात करें हम लोग, डांस की बात करें, यूपी के डांस की बात करें, तो यूपी में कौन-कौन से डांस हमको मिलते हैं या कौन-कौन से डांसों के बारे में हम जान पाते हैं, देखिए यूपी में दो तरह के नृत्य हैं। एक नृत्य होता है शास्त्रीय नृत्य, शास्त्रीय नृत्य, और एक होता है लोक नृत्य, एक होता है लोक नृत्य। अच्छा, अब अगर हम बात करते हैं शास्त्रीय नृत्य की, शास्त्रीय नृत्य जो है वो है कथक, कथक। ये लोक नृत्य की बात करें तो जैसे इसमें हमें पता है रामलीला, जैसे रासलीला, भगवान श्री कृष्ण का नाम याद होगा, चरकुला, रामलीला, रासलीला, चरकुला। इसके बाद में बिरहा, कजरी, ये सब गीत भी हैं, संगीत भी हैं। आल्हा, आल्हा, नौटंकी, इसके बाद में फगुआ, फगुआ एक गीत है, इत्यादि। इतने तो भैया इतने अभी मुझे याद है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये इतने जो हैं ये हमारे आ, लोक नृत्य में, या आप ऐसा समझिए ये गीत में भी हैं, लोक गीत में भी हैं और लोक नृत्य में भी हैं। तो कई बार हमारे क्षेत्रीय समुदाय में हमारे उत्तर प्रदेश की संस्कृति और सभ्यता जो है यहाँ झलकती है। इससे हमारे क्षेत्रीय भाषाओं के बारे में पता चलता है, हमें ज्ञान प्राप्त होता है, हम जान पाते हैं इसके अच्छे से इनके बारे में। तो मैं समझता हूँ यहाँ तक की बातें स्पष्ट हैं, यहाँ तक की बातें क्लियर हैं, कोई डाउट्स में नहीं है। अगला है तुलसी स्मारक उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? अब तुलसीदास जी महान आदमी, जिस भी कविता में रचना में कहीं अगर वली आपको लिखा मिल जाए, कविता वली, दोहा वली, ऐसे कुछ मिले तो आप इसको तुलसीदास लगा सकते हैं। रामचरितमानस महान विद्वान तुलसीदास, आपने पढ़ा होगा कभी कि संवत सोलह सौ अस्सी अस्सी गंग के तीर, सावन कृष्णा सप्तमी तुलसी तजो शरीर। तुलसी ने अपना शरीर त्याग दिया था ये। अच्छा, तुलसीदास जी अपनी पत्नी से बड़ा प्रेम करते थे। ये सांप को रस्सी समझ के उनसे मिलने चढ़ गए, उनसे मिलने पहुंच गए, उनसे सांप को रस्सी समझ के वो ऊपरे कोठे पे पहुंच गए, चले गए थे। तो प्रश्न यहाँ क्या है? प्रश्न है कि तुलसी स्मारक उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, जो कि बात से भी कोई स्पष्ट लग रहा है, काशी नगरी है, काशी नगरी है, इसमें बनारस है, तो बिल्कुल सही आंसर इसका बनारस ही होना चाहिए। तो तुलसीदास के लिए सारनाथ बनारस का क्षेत्र ही है। तो सही उत्तर क्या है मित्रों? इसका सही उत्तर जो है वो बनारस है। ठीक है, सही उत्तर क्या है? बनारस है। अगला है प्रश्न।
मथाकुर बुद्ध प्रतिमा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Mathakur Buddha statue is locate which district of Uttar Pradesh? अच्छा, ये भगवान बुद्ध की एक प्रतिमा है, उसका नाम है मथाकुर बुद्ध प्रतिमा। ये किस जिले में है? बुद्ध की कभी भी प्रतिमा आए तो स्वाभाविक है जैन या बौद्ध धर्म से जुड़े हुए अगर बातों को करें तो उत्तर प्रदेश का जो पूर्वांचल का क्षेत्र है, एकदम पूर्वी हिस्सा, या हम ये कहते हैं बिहार क्षेत्र से सटे हुए जो जिले हैं, वहां पे अगर आप टिक मारेंगे तो आपको सही उत्तर इसमें प्राप्त होगा। तो इस हिसाब से आपको स्पष्ट बात समझ में आ रही है कि कुशीनगर जो है इसका सही उत्तर होना चाहिए। तो आइए देखें, बिल्कुल सही है कुशीनगर। अगर हम बात करें भैया कुशीनगर की, कुशीनगर पावापुरी का क्षेत्र ही था जहां इन्हें निवाण प्राप्त हुआ था। उनके निवाण को क्या कहा गया? उसे कहा गया महापरिनिवाण। क्या कहा गया उसे? महापरिनिवाण कहा गया। पावापुरी में इनका देहावसान हुआ तो कुशीनगर जो है इनके लिए प्रसिद्ध है, कुशीनगर बुद्ध की प्रतिमा के लिए। तो जो भी बच्चे बुद्ध की प्रतिमा के लिए कुशीनगर आंसर देना चाहें, कुशीनगर को बताना चाहेंगे, वो सभी जो हैं सही हैं। तो कुशीनगर जो है आपका स्पष्ट है और कुशीनगर क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। तो मैं समझता हूं यहां तक जो है उत्तर आपका एकदम स्पष्ट, एकदम सही है। अगला प्रश्न है, किस शहर को उत्तर प्रदेश का सिराजे हिंद कहा? अभी देखिए मैंने आपको बताया था, जब जौनपुर शहर आया था तो मैंने आपको बताया था, तो यहीं पे स्पष्ट है। मैं एक बार फिर से कुछ बातें बता देता हूं, थोड़ा ध्यान से समझिएगा, हो सकता है भविष्य में आपसे एग्जाम में दोबारा वो रिपीट हो या दोबारा आपसे पूछा जाए। भैया इसका आंसर सिराजे हिंद के हिसाब से आंसर जौनपुर होना चाहिए, जौनपुर सही होगा। इसका आंसर देखिए जौनपुर ही आ रहा है, जौनपुर सही है। तो एक बार थोड़ा आप लोग समझ लें। <laughs> अगर हम बात करते हैं फिरोज शाह तुगलक की, किसकी बात करें? फिरोज शाह तुगलक की। तो फिरोज शाह तुगलक का जो समय काल था बच्चा, वो समय काल कितना था? समय काल था तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अट्ठासी तक। इन्होंने जौनपुर शहर अपने बड़े भाई जौना खान की याद में बनाया, तो जौना खान के नाम से ही शहर बस गया जौनपुर। और जौनपुर को क्या कहा गया? सिराज ए हिंद कहा। एक ऐतिहासिक नगरी है ये सिराज ए हिंद। जौनपुर में पांच नदी बहती है, पांच नदी बहती है। वैसे नदी तो भैया एक ही है वहाँ पे, मेन नदी जो है वो गोमती है, लेकिन इनके अलावा भी सई है, वसुधा है, वरुणा है, गोमती है, ठीक है। इस तरह की नदियां वहां भी और बहती हैं।
अच्छा, फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर शहर को और किस लिए प्रसिद्धि के लिए बताया? देखिए, जौनपुर शहर में अटाला मस्जिद है, हो सकता है आपसे एग्जाम में कभी ये पूछा जाए, तो अटाला मस्जिद जौनपुर में है, एक बात याद रखें। अच्छा, नंबर दो, जौनपुर शहर में शाही किला है। क्या है? शाही किला है। इसके अलावा और कहें, जौनपुर में शाही पुल है। ये क्या है? शाही पुल है ये। तो ये सब भी जौनपुर में है। अच्छा, जौनपुर में लिंग अनुपात सबसे उत्तम है, लिंग अनुपात सबसे उचित है, तो जौनपुर का जो लिंग अनुपात है वो सबसे ज्यादा है, ठीक है। लिंगानुपात भी वहां पे क्या है, बहुत ज्यादा है लिंग अनुपात। अच्छा, लिंग अनुपात वहां ज्यादा है, वहां लगभग जो है एक हजार तिरालीस महिलाएं प्रति हजार पुरुषों के आसपास है, ये लगभग जो है आंकड़ा है, एक हजार प्लस में ही आंकड़ा है, ठीक है। तो ये इस तरह से कुछ बातें जो है जौनपुर के लिए प्रसिद्ध हैं, हो सकता है कई बार आपसे इसके बारे में पूछा जाए, तो जौनपुर बिल्कुल सही आप बताएंगे। अच्छा, बलिया पूर्वांचल का सबसे लास्ट जिला है, बलिया के बाद सीधे आपको बिहार मिल जाता है। आगरा अट्ठारह सौ अट्ठावन में हमारी प्रेसिडेंशियल कभी राजधानी हुआ करती थी यूनाइटेड प्रोविंस के समय में, जिसे सिकंदर लोदी ने बसाया था। जौनपुर फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था जौन जौना खान की याद में। और वाराणसी की बात कर लेते तो वाराणसी कब है? वाराणसी काशी नगरी है, पूरे दुनिया की सबसे पुराना शहर, पूरी दुनिया का सबसे जो पुराना शहर, लगभग चार हजार साल पुराना है ये जौन बनारस शहर, तो इसलिए ये जो है काफी फेमस है, काफी जो ये पॉपुलर है। तो मैं समझता हूँ यहाँ तक की बातें आपको स्पष्ट हो गई होंगी। अब आपके समक्ष जो है हमारा अगला प्रश्न है, देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अभी आपने देखा कि जो दार्जिलिंग में चाय का उत्पादन होता है तो उसे भी जीआई टैग मिला है। अब यहाँ जीआई टैग से क्वेश्चन है, तो सबसे पहले याद रखें यहाँ जीआई टैग से बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्या प्रश्न कह रहा है कि 2023 में बागपत के किस उत्पाद को जीआई टैग मिला है? बागपत की बात करना भैया, बागपत जो है पश्चिमी यूपी का एक जिला है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए, बागपत पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी यूपी का एक क्या है, एक जिला है। अब प्रश्न क्या है, प्रश्न ये कह रहा है इसमें, क्या प्रश्न कह रहा है कि उसको कौन सा जीआई टैग। अच्छा, जीआई टैग का मतलब क्या होता है? जीआई का मतलब होता है जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन ऑफ गुड्स। क्या होता है? जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन ऑफ गुड्स, मतलब भौगोलिक पहचान के आधार पे किसी वस्तु को अंगित या इंकित करना, जिसके माध्यम से हम ये बता पाए कि वह वस्तु उस क्षेत्र के लिए कितनी पॉपुलर है, उसका कितना महत्व देती है, इस बात को समझा पाते हैं। तो क्या कह रहा है कि बागपत में कौन सा वस्तु है जो उधर का बहुत पॉपुलर है? तो ढोलक है, घरेलू सामान है, हथकरघा है या तारकशी है। तो इसका जो आंसर है वो सी होना चाहिए, सी आंसर, हैंडलूम प्रोडक्ट जो है, ठीक है। आ, माफ करिएगा, इसका आंसर जो है, हाँ, ये होम फर्निशिंग है, होम फर्निशिंग है, ठीक है। क्या इसका आंसर? होम फर्निशिंग है, घरेलू उत्पाद जो है।
घरेलू उत्पाद जो है यहाँ बागपत के लिए क्या है, वो प्रसिद्ध है। घरेलू उत्पाद, घरेलू उत्पाद ये, ये। अच्छा, अगर ये हैंडलूम हथकरघा की बात करें तो हथकरघा का जो क्षेत्र अगर मिलेगा तो ये चंदौली का क्षेत्र मिलेगा। किसके लिए मिलेगा? चंदौली का क्षेत्र। जैसे अगर हम बात करते हैं मूज है, सुल्तानपुर सुना है जिला, मूज वहां फेमस है। जैसे लखनऊ की बात करें चिकन दरदोजी का हिस्सा फेमस है ये, तो वहां पे है। तो इसका क्या है, होम फर्निशिंग जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने है, मोटो जीपी क्या है? Moto GP 2023 has been unveiled in which of state in India? Moto GP 2023 का अनावरण भारत के किस राज्य में किया गया है? अच्छा, अब ये मोटो जीपी क्या है? मोटो जीपी एक प्रकार की ऐसी इलेक्ट्रॉनिक युक्ति है जिसके माध्यम से हम संचार के क्षेत्र में क्रांति लाने का परिवर्तन करेंगे। अब ये किस राज्य में इसका अनावरण किया गया है? तो चूंकि स्वाभाविक आप जान रहे हैं ये उत्तर प्रदेश जीके है, तो इसका जो आंसर है वो यूपी होना चाहिए, बिल्कुल सही आंसर है। तो यूपी ही क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। तो जिन बच्चों ने यूपी किया होगा उन सभी का आंसर क्या है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में किस राज्य में, किस राज्य सरकार ने 2017 से लेके 21 तक के सभी ट्रैफिक चालान रद्द किए? देखिए अभी ये ऐलान ऐलान आया था, अभी जल्दी ही ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा घोषणा की गई थी। आप आप सभी जान रहे हैं कि उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश सरकार ये कह दें श्री योगी आदित्यनाथ जी, श्री योगी आदित्यनाथ जी जो हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने ये बात ऐलान किया। क्या ऐलान किया भाई? इन्होंने इस बात का ऐलान किया कि 2017 से लेकर 2021 तक जितने भी चालान हुए हैं, चालान किसके, जो गाड़ियों के चालान हुए हैं, इन गाड़ियों के चालान को पूरी तरीके से क्या कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है, पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया है। तो इसको यूपी सरकार के द्वारा किया गया है, माननीय श्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया है। तो इसका आंसर जो है वो उत्तर प्रदेश है। बेटा ये पेपर में भी निकला था, तो इन चीजों पर थोड़ा ध्यान देंगे तो चीजें आसानी से क्लियर हो जाती है, सब बड़ा सिंपल रहा ये, ठीक है। अब अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दूध मिशन योजना प्रारंभ की है? तो इसका जो सही आंसर है बच्चा वो यूपी है। क्या है ये? नंद बाबा। याद रखें नंद बाबा यू दूध मिशन की बात करें, देखिए नंद बाबा क्यों इसका नाम दिया गया है, चूंकि अगर हम बात समझते हैं, जैसे आपने देखा था भगवान श्री कृष्ण जी थे वो माखन खाते थे, है ना, तो दूध या डेयरी से बना हुआ एक प्रोडक्ट है माखन या मक्खन। तो अब हम ये कह दें नंद बाबा थे या नहीं थे वहां पे, यशोमती मैया, ठीक है, और नंद बाबा के आंगन में भगवान श्री कृष्ण जी का जो है जन्म हुआ, और सॉरी जन्म तो मतलब उनका देवकी वहां हुआ, कंस जी भगवान जो कंस जो थे, कंस के क्षेत्र में या देवकी के पुत्र हुए थे ये, और नंद बाबा और यशोमती मैया ने उनके पाल पोस के बड़ा किया, तो उनके नाम से ये नाम पड़ा गया, नाम रखा गया कि नंद बाबा दूध मिशन योजना, और उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इसका जो है क्रियान्वयन किया गया है, इसका जो है बात की गई है। ठीक है, अब अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने बेघर बुजुर्गों को आश्रय देने के लिए एल्डर लाइन योजना शुरू की है? एल्डर लाइन योजना, तो देखो भैया एक योजना है जिसका नाम है एल्डर लाइन योजना। ठीक है, अगर हम ये कहें एल्डर लाइन, अच्छा एल्डर लाइन योजना के लिए सरकार ने एक नंबर भी दिया था, मुझे थोड़ा स्पष्ट नहीं है इसमें याद नहीं आ रहा, शायद one two five six four seven था। ठीक है, one two three four seven करके नंबर था, जिसमें आप डायल करके उन व्यक्तियों को बुला भी सकते हैं जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, बेघर हो चुके हैं, जिनको माता मतलब बच्चे जो है उनको अपने माता पिता को घर से बाहर निकाल दिया और उनकी उम्र जो है बहुत ज्यादा है, पचपन साठ साल से ऊपर है और वो बुजुर्ग हैं, तो उन बुजुर्गों को जो है एल्डर लाइन योजना के तहत क्या करेंगे, एल्डर लाइन योजना के तहत सरकार जो है उनको आश्रय देगी, सरकार उनको रखेगी, वृद्धाश्रम उनके होंगे। तो ये जो प्रारंभ की गई योजना ये भी हमारे उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है, तो इसका भी जो है सही आंसर उत्तर प्रदेश है। क्या है इसका सही आंसर? इसका सही आंसर उत्तर प्रदेश है। तो मैं समझता हूँ इतनी बातें आप सबको स्पष्ट हो गई होंगी, इतनी बातें आप सबको अच्छे समझ में आ गई होंगी। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के साथ में समझौता किया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या है कि which of the following company has been signed the pact with of the Uttar Pradesh Rajya Vidyut Vitaran Nigam limited? Havells India limited, NTPC green energy limited, Adani green energy limited and Bajaj electronic limited. तो इसका जो सही आंसर है वो एनटीपीसी है। नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन ने अभी हमारे भारत उत्तर प्रदेश के यूपीपीसीएल के साथ में, आप कह सकते हैं यूपीपीसीएल के साथ में एनटीपीसी ने समझौता किया है। किसने? इन्होंने एक क्या किया है, टाई अप किया है, समझौता किया है। ठीक है, ये तो ये समझौता किससे हुआ? NTPC, national thermal power corporation के द्वारा ये समझौता किया गया। तो इसका जो सही आंसर है वो सेकंड या बी था। अब देखिए अगला प्रश्न क्या है कि who said the revolt of 1857 the the first war of independence. किसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है? किसने कहा था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है? एस एन सेन साहब, वी डी सावरकर जी ने कहा था, आर सी मजूमदार ने कहा था या जॉन सीली ने कहा था? क्या इसका सही आंसर है? तो इसका जो सही आंसर है वो वी डी सावरकर है। याद रखिएगा, एक बार यह भी प्रश्न पूछा गया था, वी डी सावरकर अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर है? ये प्रश्न भी एक बार आ चुका है, एक बार थोड़ा समझ लीजिए। अगर हम बात करते हैं वी डी सावरकर, वी डी सावरकर सावरकर इंटरनेशनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी एक बार एग्जाम में आया था। तो ये कहाँ है? ये है पोर्ट ब्लेयर में। अब पोर्ट ब्लेयर कहाँ पड़ता है? पोर्ट ब्लेयर पड़ता है अंडमान और निकोबार के पास में। तो यहाँ पे ये है हिस्सा, ठीक है, बी डी सावरकर का। तो ये भी, तो बी डी सावरकर साहब ने ये कहा था अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी वो क्या थी? भारत की हमारी पहली क्रांति थी या पहला स्वतंत्रता संग्राम था। भाई आपने ये भी पता था आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मंगल पांडे को ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा जबरदस्ती चर्बी कारतूसों का प्रयोग करने के लिए बाध्य कर दिया गया। उनतीस मार्च, अच्छा कुछ बातें थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे। जैसे अठारह सौ सत्तावन की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन में तीन प्रमुख डेट थी, मैं पहले भी आपको एक बार बताया हूं। एक उनतीस मार्च, एक आठ अप्रैल और एक हमने पढ़ा दस मई। अब इस तीन तारीखों को ध्यान से समझे आप सभी। क्या उनतीस मार्च को मंगल पांडे ने आ, ये कह दें कि दो अंग्रेज अधिकारियों को गोली मार दी। क्यों गोली मार दी? क्योंकि जबरदस्ती उनके द्वारा चर्बी कारतूसों का प्रयोग करने के लिए उन्हें बाध्य किया गया था। ओके, फिर उसके बाद में आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को कोलकाता के बैरकपुर छावनी में ले जाकर फांसी पर लटका दिया गया। जब उनको फांसी पर लटका दिया गया तो भारत की जनता, भारत के सभी लीडर, भारत के सभी लोग आग बबूले हो गए। वो सभी रोड पे आ गए, वो सभी पूरे तरीके से परेशान हो गए। उन्होंने अंग्रेजों को भारत देश से भगाने की बात की। उन्होंने एक जन प्रदर्शन किया, एक जन रैली की, एक ऐसा आंदोलन किया जिससे अंग्रेज पूरी तरीके से टूट जाए, भारत देश से छूट जाए और भारत से बाहर निकल जाए। दस मई को सभी क्षेत्रीय नेता एक जगह एकजुट इकट्ठा हुए और उन्होंने क्या किया, उसका विरोध किया। इस विरोध के परिणामतः हमें हुआ क्या, हमें ये पता चला कि अभी जो हमारे देश में ब्रिटिश हुकूमत का कंपनी रूल चल रहा था, कंपनी रूल डिसॉल्व हो गया और हमारे यहाँ क्या लग गया, अठारह सौ अट्ठावन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ब्रिटिश का crown rule implement, crown rule implement हो गया और यही रूल हमारे यहाँ क्या हुआ, सरवाइव किया और यही रूल यहाँ पे आ गया। तो वी डी सावरकर साहब ने पहला क्या कहा, ये पहला स्वतंत्रता संग्राम इस बात का घोतक दिया, इस बात की सिद्धि, इस बात की बात स्पष्ट की। अगला प्रश्न क्या है, मांच निम्नलिखित में किस राज्य का लोक नृत्य है? बहुत अच्छा प्रश्न है। अब देखो यहाँ पे फिर एक लोक नृत्य है। मैंने बताया कि हर राज्य के बहुत ढेर सारे लोक नृत्य हैं, ठीक है। उसी तरीके से माच भी क्या है, एक लोक नृत्य है। आपको बताना है ये लोक नृत्य किस क्षेत्र का है, किस राज्य का है, असम का है, छत्तीसगढ़ का है, झारखंड का है या मध्य प्रदेश का है। तो इसका जो सही आंसर है वो मध्य प्रदेश है। क्या है, माच, एम से मध्य प्रदेश, एम से माच। आप याद रखें डबल एम, क्या याद रखें, डबल एम, ठीक।
माँ से मध्य प्रदेश, माँ से माच। असम में तो बिहू मिलता है आपको, सब जानते हैं, ठीक है। जैसे छत्तीसगढ़ में झोरा झारी, झारखंड में मुंडा डांस, ऐसे मध्य प्रदेश में माच, मयूरभंज, ये सब डांस होते हैं, ठीक है। तो ये जो है इसका वो सटीक और सही उत्तर है। अगला क्या है, देखो भाई अब ध्यान से समझो क्या है। एशिया का सबसे पुराना तेल क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? अच्छा, तेल क्षेत्र की अगर हम बात करें तो तेल क्षेत्र हमारे भारत देश में जैसे गुजरात में अंकलेश्वर है, जैसे बॉम्बे में बॉम्बे हाई है, जैसे असम में डिंगबोई है, तो ये सब ये सब हमारे यहाँ के तेल शोधक केंद्र हैं, ठीक है। अगर हम उन तेल शोधक केंद्रों को भारत के मैप के अनुसार समझने का प्रयास करें, एक बार थोड़ा सा ध्यान दें आप सभी मित्रों। मान लीजिए कुछ इस तरह से भारत का हिस्सा है, ऐसे भाई मानना ही है आपको ऐसे, तो यहाँ पे पड़ता है असम का रीजन ये। तो असम में जो क्षेत्र है उसका नाम है डिंगबोई, ये तेल शोधक केंद्र है और सबसे पुराना यही है भैया। इसके बाद में ये मुंबई माने बॉम्बे हाई, बॉम्बे हाई, ये गुजरात में अंकलेश्वर, अंकलेश्वर ये गुजरात में, जी जे एम एच और ए एस। तो इसमें आंसर भी देखो आपको असम दिख रहा नहीं दिख रहा है, तो इस हिसाब से असम जो है वो इसका सही और सटीक उत्तर होना चाहिए मित्रों। सही आंसर क्या होगा? असम होगा। आइए देखते हैं, बिल्कुल सही आंसर है असम है। एक बार इसका आप पिक भी कर लें, भारतीय तेल शोधक केंद्र, भारतीय तेल शोधन केंद्र, शोधन केंद्र, ये तीन प्रमुख हैं जो मुझे अभी इस वक्त याद हैं, वो मैं आपको बता रहा हूं मित्रों, नोट कर लेंगे, ठीक है। तीन शोधन केंद्र जो है प्रमुख है यहाँ पे। अब अगला प्रश्न आपके सामने है, मंदाकिनी नदी का उद्गम निम्नलिखित में किस स्रोत से होता है? देखिए मंदाकिनी नदी है और ये कहाँ से निकलती है? लोनक, छोटा चोरबाड़ी ग्लेशियर, छोटा सिगरी, टैंगो ग्लेशियर। नहीं नहीं, इसका तो चोरबाड़ी ग्लेशियर होना चाहिए भाई। जैसे यमुना का बंदर पूंछ की चोटी है, गंगा का गंगोत्री या गोमुख हिम ग्लेशियर है, वैसे तो भाई मंदाकिनी बिल्कुल सही है। मंदाकिनी का जो उत्तर है वो क्या है? चोरबाड़ी ग्लेशियर है। क्या है? चोरबाड़ी ग्लेशियर। तो ये जो है वो बिल्कुल सटीक और बिल्कुल सही आंसर है।
अब बेटा आपके सामने सबसे लास्ट क्वेश्चन है, सब लोग देखिए लास्ट है। प्राचीन भारतीय स्थल रंगपुर निम्नलिखित में किस राज्य में स्थित है? देखिए रंगपुर की बात कर रहे हैं, रंगपुर, रंगपुर, लोथल, हाँ याद है नहीं याद है कहाँ का है ये एरिया? तो बात से स्पष्ट हो चुका होगा जहां तक, क्लियर है, वेरी गुड, गुजरात। एक बार फिर से देख लो प्यारे बच्चों सब लोग ध्यान से, जब भी हम मैप बनाते हैं और इस तरह का क्षेत्र बनाते हैं और ऐसा आप देखते हैं कि ना इस तरह से गुजरात का लोकेशन आपको समझ में आता नहीं आता समझ में, तो देखो गुजरात में एक लोकेशन तो यहाँ पर है और ये यहाँ पर, और इस तरह से जो गुजरात टर्न होता है तो एक लोकेशन तो यहाँ पर है, एक लोकेशन यहाँ पर है, ऐसे करके। तो एक लोकेशन जो ये है इसी का नाम हो गया रंगपुर, एक एक लोकेशन, एक लोकेशन ये है जिसका नाम हो गया लोथल, एक लोकेशन ये है जिसका नाम हो गया धौलावीरा। क्या हो गया? धौलावीरा। तो तीन चीजें हैं, तीन जगह हैं और तीनों कहाँ है? गुजरात। तो सही आंसर क्या होना चाहिए आपका? ये गुजरात। तो अब मैं समझता हूँ यहाँ तक की चीजें एकदम स्पष्ट हो गई हैं, क्लियर हो गई हैं और आपको सेशन भी समझ में आ गया है बच्चों, ठीक है। तो आज का सेशन मैं यहीं पे कंप्लीट करता हूँ, तब तक के लिए thank you and bye bye. Okay बेटा, थैंक यू वेरी मच। अभी नेक्स्ट सेशन के लिए हम लोग अगली बार मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
Subscribe now and press the bell icon.